हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि यदि आपकी Bakre बकरियों का तापमान 103 से 105 डिग्री फ़ारेनहाइट हो चुका है, यानी टेम्परेचर बढ़ चुका है, उस स्थिति में BakriyokenaakseDischarge aa raha hai, यानी नाक से पानी आ रहा है, गाढ़ा गाढ़ा डिस्चार्ज आ रहा है, और साथ में आपकी बकरियां क्या करती हैं कि जिस प्रकार से मुंह फाड़ कर सांस ले रही हैं, प्रॉपर सांस यदि आपकी बकरियों को नहीं आ रहा है या प्रॉपर सांस नहीं ले रही हैं, तो उस स्थिति में आपको क्या ट्रीटमेंट करना चाहिए, आपको मैं पूरा ट्रीटमेंट बताऊंगा। सिर्फ आपको एक लिक्विड व एक बोलस से आप अपनी Bakre बकरियों में यदि इस तरह की दिक्कत है तो आप आसानी से उसे कंट्रोल कर सकते हैं यदि किसी भी तरह की दिक्कत है। इसी के साथ साथ आपको किस तरह के सिम्टम्स यदि साथ में देखने को मिल रहे हैं तो भी आप इनका उपयोग अपने Bakre बकरियों में या भेड़ के अंदर हो चुका है तो करा सकते हैं। देखो, यदि मैं आपको जो बकरियों के लिए दवा बता रहा हूँ वह यदि आपके चाहे बकरे हों या भेड़ हों, यदि उनमें भी यदि दिक्कत हो चुकी है तो उनमें भी आप उनका उपयोग कर सकते हैं। सबसे बेस्ट बेटर रिजल्ट देखने को मिलता है। तो जितने भी जो भेड़ पालक हैं, BakriPalan हैं, या पहली बार आए हैं, या पहली बार यदि आप इस चैनल से जुड़े हैं, यानी पहली बार यदि आप जुड़े हैं तो पहली बार चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबाएं। आपको पता है कि इस चैनल पर सही, सटीक और साइंटिफिक मेथड से आपको जानकारी दी जाती है ताकि आपकी भेड़ बकरियों में किसी भी तरह का कोई भी नुकसान देखने को ना मिले। देखो, यदि आपकी भेड़ बकरियों में जब मैंने बताया कि दिक्कतें हैं, टेम्परेचर बढ़ गया। अब कई बार क्या होता है कि टेम्परेचर जब भेड़ बकरियों का बढ़ जाता है तो उसकी वजह से भेड़ बकरियां एक तो इस तरह के केस के अंदर खाना बिल्कुल बंद कर देती हैं या खाती हैं नॉर्मल खाती हैं, धीरे धीरे खाना छोड़ देती हैं। और बकरियां क्या करती हैं कि एक दूसरे कोने में जाकर के बैठ जाती हैं, यानी जो भेड़ बकरियां उनसे अलग रहती हैं। साथ में उन्हें नाक से गाढ़ा गाढ़ा डिस्चार्ज, यदि वो खाना खाती भी रहती हैं तो भी नाक से घर घर की भी आवाज़ आती है, यानी नाक से सांस ले रही हैं तो घर घर की आवाज़ आती है। इस तरह की भी दिक्कतें भेड़ बकरियों में देखने को मिलती हैं। और साथ साथ में जो मैंने डिस्चार्ज और साथ में मुंह फाड़ना, इस तरह के केस के अंदर सबसे ज़्यादातर भेड़ बकरियों में दिक्कत देखने को मिलती है। यदि आप समय पर यदि इनका ट्रीटमेंट नहीं करवाते हैं, नहीं करा पाते हैं, तो ये बीमारी आपकी भेड़ बकरियों की बैक्टीरियल डिजीज़ होती है, जिसकी वजह से भेड़ बकरियों में ज़्यादा दिक्कत पैदा कर सकती है। ज़्यादा दिक्कत पैदा कर सकती है तो कई बार भेड़ बकरियों के फेफड़ों में पानी सा भी भर सकता है, तो वहाँ पर भेड़ बकरियों में बहुत ही ज़्यादा दिक्कतें पैदा कर सकती है और फिर नाक से मुंह से पानी आना स्टार्ट हो जाता है, तो वह क्रिटिकल स्टेज हो सकती है। तो आप इसको कभी भी इग्नोर नहीं करना चाहिए। जो यदि मैं आपको दवा बता रहा हूँ वह आप अपनी भेड़ बकरियों में सही तरीके से दे देंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूँ बोलस है, वह है Melonex plus.
जो आपको दिख रही है इंटास की Melonex plus Bolus, जिसके अंदर साल्ट आता है मिलोक्सिकेम एंड पैरासीटामोल। साल्ट की जो बोलस आती है, जो इस तरह की ये बोलस आती हैं, इन बोलस का उपयोग यदि आपकी भेड़ बकरियों में इस तरह की दिक्कतें हो जाती हैं तो आपको करवाना चाहिए। यदि जिस तरह से यदि भेड़ बकरियों का वजन 30 केजी से ज़्यादा है, 30 से 50 केजी के बीच में है, तो आप इन्हें एक बोलस यानी एक बोलस पर डे लगातार चार दिन आपको इस बोलस का उपयोग करना है। देना कैसे है, ये बोलस आप कूट लें, पानी के साथ घोल लें और डायरेक्ट आप ओरली आप इस बोलस का उपयोग आप अपनी भेड़ बकरियों में करा सकते हैं। इसी तरह से यदि भेड़ बकरियों का वजन 30 केजी से कम है, जिस प्रकार से 10 से 15 केजी है, तो हाफ बोलस, हाफ बोलस सुबह, हाफ बोलस शाम, यानी एक बोलस के दो टुकड़े आपको कर लेने दे सकते हैं। यदि उससे भी छोटे हैं तो एक बोलस के तीन टुकड़े कर लेने आप आसानी से दे सकते हैं। ये यदि आपकी भेड़ बकरियां प्रेग्नेंट हैं, नॉन है, यानी सभी तरह की भेड़ बकरियों के लिए सेफ बोलस है, तो आप इसका उपयोग तो आपको करना ही करना है। इसी तरह से आपको एक जो मेन दवा आती है इसके अंदर, वह तो आपको उपयोग करना है। वह एक जो एंटीबायोटिक जो लिक्विड आता है उसका उपयोग करना आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यदि उसका उपयोग नहीं करेंगे तो आपको बेटर रिजल्ट देखने को नहीं मिलेगा। तो वह आपको उपयोग करनी है, आती है जिस प्रकार से Floxy BH, जो आपको दिख रही है Floxy BH, जिसके अंदर साल्ट आता है लिवोफ्लोक्सासिन ब्रोमीहेक्साइन हाइड्रोक्लोराइड, यानी लिवोफ्लोक्सासिन ब्रोमीहेक्साइन हाइड्रोक्लोराइड साल्ट की एंटीबैक्टीरियल म्यूकोलाइटिक आती है। ये किसी भी कंपनी की हो जिसके अंदर साल्ट ये होना चाहिए। इंटास की भी आती है, जेनेक्स की भी, अदर की बहुत अच्छी अच्छी ब्रांड की आती हैं, उनमें से कोई सी भी की भी आप ये एंटीबायोटिक लिक्विड आपको उपयोग करना है। ये लिवोफ्लोक्सासिन या ब्रोमोक्साइन ये सबसे ज़्यादा बेस्ट रिजल्ट देती है। यही आपकी भेड़ बकरियों को नाक से पानी आना, मुंह फाड़ करके सांस लेना, अदर बैक्टीरियल इन्फेक्शन यदि आपकी भेड़ बकरियों में हो चुका है तो उनका कंट्रोल ये एक एंटीबायोटिक सभी तरह की दिक्कतों का समाधान आपकी भेड़ बकरियों में कर सकती है। कहने का मतलब है कि ये एक दवा आपकी भेड़ बकरियों में कई तरह के रोगों को ये कंट्रोल करने का काम करती है। वैसे इस एंटीबायोटिक के बारे में इसी चैनल पर डिटेल से भी वीडियो बनी हुई है, वो भी आप जा कर के देख सकते हैं कि ये क्या क्या काम करती है। तो आप इसका उपयोग करें। अब इसकी डोज क्या होती है? इसकी डोज होती है एक एम एल पर 20 के जी बॉडी वेट, यानी जिन भेड़ बकरियों एक एम एल पर 10 के जी बॉडी वेट, सॉरी एक एम एल दस के जी बॉडी वेट, यानी जिन भेड़ बकरियों का वजन 10 के जी है तो उन्हें आपको सिर्फ एक एम एल देना है, इससे ज़्यादा आपको नहीं देना है। यदि आपकी बकरियों में ज़्यादा दिक्कत है तो आपका वेटरनरी डिसाइड कर सकता है कि इसकी डोज डबल भी कर सकता है यदि ज़्यादा दिक्कत है तो। और यदि आपकी भेड़ बकरियों में यदि ज़्यादा दिक्कत है तो जिस प्रकार से 20 केजी की वजन है तो वहाँ पर आपको 2 एम एल, इसी तरह से 50 केजी का वजन है तो वहाँ पर आपको 5 एम एल ये दवा एक साथ आप अपनी भेड़ बकरियों को खिला देनी है, जो इस तरह की ये वायल में उपलब्ध होती है। साथ साथ में ये महंगी ज़रूर आती है, 100 एम एल की वायल आपको ढाई सौ रुपये के लगभग मिलती है। महंगी ज़रूर है लेकिन रिजल्ट आपको सबसे बेस्ट देखने को मिलता है। रही बात ये जो दवा है ये आप लगातार यदि आपकी भेड़ बकरियों में यदि आपने एक डोज दे दी आज, तो ये लगातार आप अपनी भेड़ बकरियों में दो से तीन दिन या कई बार चार से पाँच दिन भी कंटिन्यूटी आप इस दवा का उपयोग किया जाता है। कभी भी ऐसा नहीं है कि आपने एक सिंगल डोज दे दी इससे ही आपकी भेड़ बकरियों में आराम आ जाएगा। ये लगातार कम से कम आपको तीन दिन, ज़्यादा से ज़्यादा आपको पाँच दिन आप इस दवा का उपयोग करेंगे, तभी आपकी भेड़ बकरियों में इस तरह की जो दिक्कतें हो गई हैं तो उनको कंट्रोल कर सकते हैं और बेटर रिजल्ट पा सकते हैं। देना कैसे है, डायरेक्ट आपको ओरली देना है। देखो इस दवा का उपयोग आप किसी पानी के साथ घोल करके या न दें, आप डायरेक्ट दो से तीन एम एल जो सिरिंज आती हैं उनके साथ मिलाई और डायरेक्ट आप ओरली मुंह के अंदर आपको छोड़ देनी है। इस तरह से आप इनका उपयोग कर सकते हैं। तो कौन सी जो दो, दो दवा बताई है आपकी भेड़ बकरियों में टेम्परेचर बढ़ जाता है तो ये टेबलेट क्या करती है कि टेम्परेचर को कंट्रोल कर देती है साथ साथ में आपकी बकरियों में। और जो ये एंटीबायोटिक जो लिक्विड आता है ये किसी भी तरह की जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है उसको ये कंट्रोल कर देता है ताकि आपकी भेड़ बकरियों में बेटर रिजल्ट देखने को मिले। तब आप अच्छी तरह समझ गए होंगे कि यदि आपकी भेड़ बकरियों में इस तरह की दिक्कत हो जाती है तो कौन सी दवा कब कैसे उपयोग करनी चाहिए। एक और बताना चाहता हूं कि यदि आपकी भेड़ बकरियों में किसी भी तरह की यदि दिक्कत है तो इनसे जाके कमेंट्स में जरूर लिखें, उसी के अनुरूप आपको वीडियो दे दी जाएगी। जिस तरह की वेदर होता है उसी के अनुरूप मैं आपको इस चैनल पर वीडियो लेकर के आता हूँ ताकि आपको बेटर रिजल्ट देखने को मिले। तो इस चैनल की वीडियो जितना हो सकता है जो भेड़ पालक हैं, BakriPalan हैं, उनके साथ शेयर जरूर कर दिया करें, वीडियो को लाइक कर दिया करें। लाइक करेंगे मैं ज़्यादा मोटिवेट होऊंगा और आपके लिए समय समय पर अच्छी वीडियो लेकर के आऊँगा। इसी तरह से आप मेरी वीडियो देखते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।